Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. और यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन पैसा बनाने वाले और पैसा बनाने से रिलेटेड वीडियो में आपका स्वागत है। सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूं कि आपको हम क्या बातें करने वाले हैं। आपने ऑलरेडी थंबनेल में देख लिया होगा, लेकिन फिर भी एक बहुत ही एक्साइटिंग कंपैरिजन करने वाले हैं। यहाँ पे कुछ कंपनीज के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं जो इस समय मार्केट में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ऑफर कर रही हैं और ऑलरेडी म्यूचुअल फंड हो गया, आपका stockmarket हो गया, investing, long term, short term, trading, wedding, ये सभी चीज़ें उसमें हैं। तो कौन से बेस्ट ऐप हैं, तो उनमें से तीन ऐप मैंने यहाँ पे लिए हैं, उन तीन ऐप का कंपैरिजन करूंगा। मेरे हिसाब से ये तीनों बेस्ट हैं, लेकिन आपसे मैं जानना चाहता हूं कि आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट ऐप है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आइए शुरू करते हैं कि हमारा कंपैरिजन कैसा होने वाला है, कौन से क्राइटेरिया यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं।
फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपसे बताया था कि मैं यहाँ पे तीन ऐप्स को कंपेयर करूंगा, उनके कुछ खूबियां बताऊंगा और उनके कुछ पॉइंट्स आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं जो आपको अच्छी लगती हैं। पॉजिटिव पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट, आप क्या उम्मीद करते हैं इस ऐप में क्या अच्छा नहीं है, क्या अच्छा होना चाहिए, और ये सभी चीज़ें अगर अच्छा वीडियो बना तो आगे चल के और वीडियोस बनाएंगे और कंपनीज को हम फीडबैक दे पाएंगे। तो आपको जो अच्छा लगे ज़रूर बताइए कमेंट में, और जो भी चीज़ें मुझे अच्छी लगी मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको, तीनों में, तीनों को कंपेयर करके कुछ क्राइटेरियाज हैं उनके हिसाब से आपको यहाँ पे बताऊंगा। अब यहाँ पे सबसे पहला जो ऐप मैंने लिया है वो है फिनिटी। तो फिनिटी ऑलरेडी बहुत ही फास्ट ग्रोइंग ऐप है in terms of passive investing, mutual funds, इन सब चीज़ों में। दूसरा है आपका Paytm Money. पेटीएम ऑलरेडी बहुत एस्टैब्लिश्ड कंपनी है पेमेंट्स में, लेकिन अब ये लोग आ चुके हैं इन्वेस्टमेंट में, stockmarket में। और तीसरी कंपनी है Groww, जो ऑलरेडी काफी एग्रेसिव मार्केटिंग करके एक डेढ़ साल दो साल में इन्होंने काफी नाम बनाया है। ये इन्वेस्टमेंट में ज्यादा है, लेकिन स्टॉक में भी लोग काफी इसको यूज करते हैं। तो ये तीन कंपनीज की बात यहाँ पे हम करने वाले हैं। अब सबसे कुछ क्राइटेरिया होने वाले हैं। तो सबसे पहला क्राइटेरिया होने वाला है कि भाई कस्टमर क्या बोल रहा है। तो सबसे पहली चीज देखेंगे कस्टमर रेटिंग। तो रेटिंग अगर हम बात करें तो फिनिटी का जो रेटिंग है वो है करीब 4.7। तो ये ऐप जो है ये कंपनी स्टार्ट हुई थी 2018 में और इसके 6 लाख से ज्यादा यूजर्स हैं। तो 6 लाख यूजर्स हैं, 4.7 रेटिंग है, तो काफी अच्छी रेटिंग है मेरे हिसाब से। 4.7 रेटिंग अगर 100 डाउनलोड्स भी होंगे तो आपको कुछ लोग निगेटिव कमेंट देके चले जाएंगे। तो 4.7 इज वेरी गुड। और हम बात कर लेते हैं Paytm Money के बारे में। तो Paytm Money स्टार्ट हुई थी 2018 में सितंबर में, और इसके करीब 6 मिलियन यूजर हैं, और 6 मिलियन यूजर के बाद इनकी जो रेटिंग है करंटली वो चल रही है 4 के आसपास। अब जो तीसरा है बात कर लेते हैं Groww ऐप में। तो Groww ऐप में राइट नाउ 2017 में स्टार्ट हुई थी ये कंपनी और 1.5 करोड़ कस्टमर्स हैं, जो कि काफी बड़ा है, 15 मिलियन ऑलमोस्ट, और जो इसकी रेटिंग है 4.4 चल रही है राइट नाउ. तो ये देखेंगे कि अगर हम वैसे कंपेयर करें तो रेटिंग देखिए अच्छी होनी चाहिए ऐप की, लेकिन 4.3, 4.4 is a good rating, 4.7 is too good, मतलब definitely there is something very good. So आप तीनों ऐप को चेकआउट करिए, आप खुद चेकआउट करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन बताइएगा आपको क्या अच्छा लगा और आपको लगता है कि ये जो रेटिंग्स हैं आपके हिसाब से कितनी होनी चाहिए, ये भी आप बता सकते हो, तो अच्छी चीज है। अब हम उसके बाद जो बात करेंगे अगली है कि कौन-कौन से प्लेटफॉर्म्स एंड्रॉइड में है क्या, आईओएस में है क्या, ठीक है, वेबसाइट में भी क्या हम इसमें परचेस कर सकते हैं।
तो फिनिटी तीनों जगह है, Paytm Money भी तीनों जगह है। आप इसको वेबसाइट पे, आप इसके मोबाइल ऐप में, एंड्रॉइड और आईओएस दोनों में, और Groww में भी तीनों जगह आप इसमें परचेजिंग या जो भी चेकआउट करना है, इनके जो भी फंड्स हैं, स्टॉक रिलेटेड चीजें हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो ये तीनों जगह अवेलेबल हैं। That is very good for all three. अब हम जो अगला क्राइटेरिया जिसकी बात करेंगे वो है कि फीचर्स कौन-कौन से हैं other than direct investing in mutual fund. तो म्यूचुअल फंड में डायरेक्ट इन्वेस्टिंग सभी में है, ऑलमोस्ट सारे ऐप लेकर आते हैं ये फैसिलिटी, लेकिन उसके अलावा क्या-क्या है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फिनिटी के बारे में। तो यहाँ पे बात करेंगे फिनिटी के बारे में। तो फिनिटी में यहाँ पे आपको पैसिव इन्वेस्टिंग मिलती है, म्यूचुअल फंड्स के बारे में बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास रहते हैं। यहाँ पे आपको स्टॉक इन्वेस्टमेंट और स्टॉक ट्रेडिंग और stockmarket में जो ट्रेडिंग वाला पार्ट है वो आने वाला है, तो वो बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको जीरो ब्रोकरेज तीन महीने के लिए मिल रहा है। तो आप जीरो ब्रोकरेज पे इसको तीन महीने तक टेस्ट कर सकते हैं। जो लोग एग्रेसिव ट्रेडर है उन्हें पता है कि zero brokerage is a very good thing. तो ट्राई टेस्ट करने के लिए आपके पास ये ऑप्शन रहेगा जब ये आएगा। तो यहाँ पे अलग से सेक्शन दे रखा है और अलग से आप देख सकते हैं यहाँ पे equity, debt, hybrid, goal oriented, retirement के लिए चाहिए बच्चों, ये सब चीजें काफी अच्छी है। Mutual Funds के बारे में बात करें तो Paytm Money में आपको इसमें भी कुछ ऑप्शंस हैं, लेकिन आपको यहाँ पे थोड़े अलग तरीके के ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे पैसिव इन्वेस्टिंग आपको नहीं मिलेगी। और एक और चीज है, फिनिटी में आपको टैक्स फाइलिंग की सुविधा है। तो मोबाइल ऐप अगर आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको वहाँ पे टैक्स फाइलिंग, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार ठीक है कमा लिया चुपचाप बैठे रहेंगे, कुछ नहीं होगा, कोई नहीं मांगेगा टैक्स, लेकिन टैक्स आपको लगेगा ही लगेगा। अगर आप नहीं देंगे तो आपको नोटिस आ जाएगा। तो आपको टैक्स जो है हर stockmarket है, म्यूचुअल फंड है, कहीं के भी जो भी रिटर्न्स आ रहे हैं उस पर आपको टैक्स देना पड़ता है। टैक्स रेट्स अलग-अलग होते हैं, वो आप चेक कर सकते हैं। तो फिनिटी टैक्स फाइलिंग भी प्रोवाइड करता है। अब इसके अलावा हम म्यूचुअल फंड इसमें Paytm Money में बात करेंगे तो Paytm Money क्या क्या सुविधा देता है। स्टॉक इन्वेस्टिंग है, पेंशन है यहाँ पे, यहाँ पे आपको आईपीओ है और stockmarket तो है ही आपका। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलती हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें Groww ऐप की, तो Groww ऐप में आपको stocks, mutual funds, fixed deposit, US stocks, ये सारी चीजें मिलती हैं आपको। गोल्ड में आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो, तो ये सुविधा आपको यहाँ पे मिलती है। अब हम बात करें कि एएमसीज, कितने एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के साथ ये लोग काम कर रहे हैं, तो फिनिटी ऑलमोस्ट सभी के साथ काम कर रही है, सारे एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के साथ। इनके जो फंड्स हैं, ये जो फंड्स होते हैं ये कोई ना कोई कंपनी मैनेज कर रही होती है। जैसे आप यहाँ पे जाएंगे तो एचडीएफसी है, तो इस तरीके से एसेट मैनेजमेंट कंपनीज होती हैं, तो ये सारे के सारों के साथ काम कर रहे हैं, सारे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे। That is very good. अगर आप Paytm Money की बात करें तो यहाँ पे भी आपको सारे मिल जाते हैं, सारे asset management company. Groww app में आपको चालीस, फोर्टी एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के साथ ये करंटली काम कर रहे हैं। अब इसके अलावा जो अगला ऑप्शन है मेरे हिसाब से वो है आपका कस्टमर सपोर्ट, तो कस्टमर सपोर्ट आपका कॉल है, तो फिनिटी में आप कॉल कर सकते हो, आप मेल कर सकते हो। यहाँ पे आप कॉल, मेल और एफएक्यू, ये तीनों चीजें आपको मिलती हैं Paytm Money और Groww ऐप में। अब उसके अलावा जो अगला ऑप्शन है जो मेरे हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट है, वो है रिस्कोमीटर। तो बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, जब भी आप किसी फंड पे क्लिक करेंगे तो ये आपको ऑप्शन मिलेगा। तो रिस्कोमीटर का जो ऑप्शन है आपको मिलता है फिनिटी में, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छी चीज है। दूसरा है आपको क्या Paytm Money में रिस्कोमीटर मिलता है? यस, लेकिन Groww ऐप में आपको रिस्कोमीटर नहीं मिलता है। तो Groww ऐप में जब भी आप जाएंगे, यहाँ पे आपको रिस्क किसी भी फंड पे अगर आप क्लिक, क्लिक करते हैं म्यूचुअल फंड पे जाके, तो आपको यहाँ पे रिस्कोमीटर नहीं मिलता है। तो ये एक चीज है जो मुझे लगता है कि फिनिटी और Paytm Money ने काफी अच्छा काम किया है। और रेटिंग देखिए आपको डेफिनेटली अगर फिनिटी की मेरे हिसाब से बहुत अच्छी है, तो ये सब फंक्शनैलिटी छोटी-छोटी है जो लोगों का काम आसान बनाती है। I think that is the reason. अब उसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पे स्मार्ट एल्गोरिदम और यूज ऑफ एआई। तो ये दोनों चीजें जो हैं आपको फिनिटी यूज कर रहा है, Paytm Money भी आपको ये चीजें यूज कर रहा है, स्मार्ट एल्गोरिदम नहीं, Paytm Money यूज नहीं कर रहा है। और तीसरी चीज अगर हम बात करें Groww ऐप के बारे में, तो Groww ऐप भी स्मार्ट एल्गोरिदम यूज नहीं करता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी वाइज जो है, जब आप किसी एक तरह का फंड सेलेक्ट करोगे तो आपको उसी तरीके के फंड रिकमेंड होने लगे और उस तरीके के ऑप्शन आपको मिले, that is also very good. तो ये चीज आपको फिनिटी में मिलती है, लेकिन Paytm Money और Groww ऐप में आपको नहीं मिलती है। तो this is good about Finity I think. And इसके अलावा कन्वर्ट करना, रेगुलर प्लान को डायरेक्ट प्लान में कन्वर्ट करने का जो ऑप्शन है वो एक बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे आपको ये सुविधा देता है फिनिटी, और ये चीज आपको मिल जाएगी I think Paytm Money में भी मिलती है और Groww ऐप में भी मिलती है। तो ये फैसिलिटी तीनों जगह होनी चाहिए, तीनों जगह है। तो this is very good about all three of them. अब हम बात कर लेते हैं एक्सटर्नल पोर्टफोलियो ट्रैकिंग। तो एक्सटर्नल पोर्टफोलियो ट्रैकिंग का ऑप्शन जो है वो आपको यहाँ पे मिलता है, फिनिटी में मिल जाता है। आपको Paytm Money में अगर आप जाएं तो मिलता है और आपको Groww ऐप में भी मिलता है। तो मुझे लगता है ये तीनों चीज, तीनों जगह आपको एक्सटर्नल पोर्टफोलियो ट्रैकिंग मिलती है। तो this is good in all three. अब हम बात कर लेते हैं कि separate section for passive investing. Like I said कि हम इन्वेस्टिंग के बारे में वीडियो बना रहे हैं तो investing should be made easy, उसको आसान बनाना चाहिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं पैसिव इन्वेस्टिंग के लिए इन्होंने अलग से ऑप्शन दिया हुआ है और अलग से इन्होंने चारों को अलग कर दिया है, सेंसेक्स, nifty, थीमेटिक और ग्लोबल इंडाइसेस। फॉरेन स्टॉक्स में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो थ्रू पैसिव इन्वेस्टिंग। तो ये चारों ऑप्शन अलग हैं जो कि आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो आपको Paytm Money में अगर आप म्यूचुअल फंड में जाएंगे तो आपको पैसिव इन्वेस्टिंग का अलग से ऑप्शन नहीं है, और आपको Groww ऐप में भी अगर आप फंड्स में जाएंगे तो आपको इन्वेस्टमेंट्स में, Mutual Funds में अलग से आपको ऑप्शन नहीं है। तो this is one thing which is good I think in Finity कि passive investing is there as a separate offering जो लोगों को आसानी से आप क्लिक करके जा सकते हो।
अब उसके अलावा जो आखिरी ऑप्शन है वो है एसआईपी कैलकुलेटर। तो एसआईपी कैलकुलेटर तीनों में मिलता है, ये बहुत कॉमन चीज है और कभी भी ये तो आपको एक्सेल शीट में भी आप कर सकते हो। This is something which is very common in all of these three. तो ये मेरा एनालिसिस था तीनों के बारे में। छोटा वीडियो बनाना था इसलिए मैंने फास्ट किया कि सारे क्राइटेरिया कवर हो। आप मुझे बताइए कि आपको इन तीनों में से कौन सा ऐप अच्छा लगता है, आपने क्या तीनों ऐप को एक्सप्लोर किया है, एक्सप्लोर नहीं किया है तो एक्सप्लोर करिए। तीनों ऐप में कोई ना कोई खूबियां आपको मिलेंगी, कोई फंड कहीं मिल जाएगा, कोई चीज कहीं मिल जाएगी, तो चेक करिए। तीनों के लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और मुझे बताइए कि आपको और इन ऐप्स में क्या चाहिए। तो अगर होगा तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा और मैं उसमें मैसेज कन्वे करने की कोशिश करूंगा कि क्या इन ऐप्स में क्या फीडबैक है। तो स्पेशली यूनिकली एक एक ऐप को लेके मैं इस तरीके के वीडियो बनाऊंगा। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अपने दोस्तों को बताइए, ये वीडियो शेयर करिए, लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसको पहुंचाइए ताकि उन्हें भी पता चले कि कौन कौन से ऐप हैं, अच्छे ऐप हैं, कौन कौन से ऐप में कौन कौन सी खूबियां हैं और इससे उनको भी फायदा मिलेगा और डेफिनेटली आपको भी फायदा मिलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much guys. I hope ये वीडियो आपको नॉलेज देकर जा रहा है और I hope आपको कुछ सीखने को मिले।